Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों आज हम कर रहे हैं क्लास सेवन का चैप्टर नंबर फोर। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। वर्तमान प्रतिभूमि किसे कहा जाता है? वर्तमान प्रतिभूमि किसे कहा जाता है? तो देखिए वर्तमान प्रतिभूमि उसे कहा जाता है जिसको उपजाऊ बनाने के लिए एक या दो साल तक उसको ऐसे की ऐसे ही छोड़ दिया जाता है, उसमें कोई भी कृषि कार्य नहीं किया जाता, कोई भी फसल नहीं उगाई जाती है। तो ऐसी भूमि को क्या कहा जाता है? वर्तमान प्रतिभूमि। और जब यही समय ज़्यादा हो जाए, यानी पाँच साल या उससे अधिक समय तक कृषि ना की गई हो, पाँच वर्ष या उससे अधिक समय तक कृषि ना की जाए, तो वो क्या कहलाएगी? वो कहलाएगी पुरानी प्रतिभूमि। वो क्या कहलाएगी? पुरानी प्रतिभूमि, जहां पर पाँच वर्ष या उससे अधिक समय तक कृषि कार्य न किया गया हो। और ऐसी भूमि क्या कहलाती है जिसके ऊपर फलदार वृक्ष लगाए जाते हैं केवल, उस भूमि को क्या कहेंगे? उद्यान भूमि कहेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। निर्वाह कृषि किसे कहा जाता है? निर्वाह कृषि किसे कहा जाता है? तो देखिए निर्वाह कृषि इसके शब्द से ही पता चल रहा है कि जिस पर निर्वाह हो यानी आजीविका चले, तो कृषक द्वारा स्वयं के परिवार के भरण पोषण के लिए की गई कृषि क्या कहलाती है? निर्वाह कृषि कहलाती है। जो अपना कृषक होता है वो अपने परिवार के लिए या स्वयं के लिए जो भरण पोषण के लिए जो कृषि पैदा करता है वो क्या कहलाएगी? निर्वाह कृषि कहलाएगी। कृषि कितने प्रकार की होती है? अगर ये क्वेश्चन आता है तो आपको पता होना चाहिए कि कृषि दो प्रकार की होती है, एक निर्वाह कृषि और एक व्यापारिक कृषि। निर्वाह कृषि अपने भारत, राजस्थान जैसी जगहों पे बहुत होती है, है ना। और जो अमेरिका है, कनाडा जैसे देश हैं, यहाँ पर व्यापारिक कृषि बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। विश्व का कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत भाग कृषि, चारागाह, वन और अन्य उपयोग में आता है? विश्व का कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत भाग कृषि, चारागाह, वन और अन्य उपयोग में आता है? तो देखिए इसका आंसर क्या है? ग्यारह प्रतिशत कृषि क्षेत्र में आता है, बीस प्रतिशत चारागाह क्षेत्र आता है, इकतीस प्रतिशत वन क्षेत्र में और अड़तीस प्रतिशत अन्य क्षेत्र में आता है। विश्व का जो कुल भौगोलिक क्षेत्र का जो प्रतिशत भाग है वो ग्यारह प्रतिशत कृषि भूमि है, बीस प्रतिशत चारागाह भूमि है और इकतीस प्रतिशत वन भूमि है और अड़तीस प्रतिशत अन्य में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत भाग कृषि, चारागाह, वन और अन्य उपयोग में आता है? भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत भाग कृषि, चारागाह, वन और अन्य उपयोग में आता है? तो देखिए साठ प्रतिशत जो भूमि है भारत की वो कृषि के लिए उपयोग की जाती है। चार प्रतिशत मात्र जो है चारागाह के लिए यूज किया जाता है। तेईस प्रतिशत भाग वन क्षेत्र में आता है और तेरह प्रतिशत अन्य भाग में आता है। तो आप ये देख सकते हैं कि भारत कृषि प्रधान देश क्यों है, क्योंकि उसकी जो साठ प्रतिशत भूमि है वो केवल और केवल कृषि के लिए उपयोग की जाती है। अन्य देशों की स्थिति अगर हम देखें तो भारत के बाद जैसे जापान है उसमें बारह प्रतिशत कृषि है, ऑस्ट्रेलिया में बारह छः प्रतिशत ही है, कनाडा में और भी कम पाँच प्रतिशत है, ब्राजील है उसमें नौ प्रतिशत है। तब कनाडा कृषि प्रधान देश तो नहीं हो सकता है, है ना। उसी तरीके से जब चारागाह की बात कर सकते हैं तो जापान के अंदर मात्र दो प्रतिशत है, जबकि ऑस्ट्रिया के ऑस्ट्रिया के अंदर छप्पन प्रतिशत है। और छप्पन प्रतिशत का मतलब क्या हो गया कि ये जो चारागाह बहुत ज़्यादा बड़ा क्षेत्र है ऑस्ट्रिया के अंदर, ठीक है। तो इससे आपकी भौगोलिक स्थिति से आप इसके आर्थिक स्थिति और और व्यापारिक स्थितियों के बारे में भी अंदाजा लगा सकते हैं। तो इन चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भूमि अवनयन किसे कहा जाता है? भूमि अवनयन किसे कहा जाता है? तो देखिए, उपजाऊ भूमि की गुणवत्ता और उपयोगिता एवं उत्पादकता में कमी आना, वो क्या कहलाता है? भूमि अवनयन कहलाता है। उपजाऊ भूमि की गुणवत्ता, उपयोगिता एवं उत्पादकता में कमी आना क्या कहलाता है? भूमि अवनयन कहलाता है, ठीक है। और भूमि अवनयन जो होता है उसको क्या बोलते हैं? भूमि निम्नीकरण भी कहा जा सकता है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भूमि अवनयन के कारण क्या हैं? भूमि अवनयन के कारण क्या हैं? तो भूमि अवनयन के जो कारण हैं वो मृदा अपरदन है, मृदा लवणता में वृद्धि है, अत्यधिक खनन है, वनों की कटाई है, मरुस्थलीकरण है, अति पशुचारण है, है ना, विकासात्मक कार्य, अधिक सिंचाई, नहरी जल का रिसाव, शहरी ठोस कचरा व औद्योगिक अपशिष्ट, रासायनिक खाद और कीटनाशकों का उपयोग आदि। ये सभी जो कारण हैं ये क्या है? भूमि अवनयन के कारण बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का सबसे बड़ा महानगर जो सात द्वीपों पर बसा हुआ था लेकिन वर्तमान में मुख्य भूमि का हिस्सा है। भारत का सबसे बड़ा महानगर जो सात द्वीपों पर बसा हुआ था लेकिन वर्तमान में मुख्य भूमि का हिस्सा है, ऐसा कौन सा महानगर है? ऐसा महानगर है मुंबई। जो मुंबई था वो किसी समय पे सात द्वीपों पर बसा हुआ था, लेकिन जो बीच में जो जगह थी समुद्र के द्वीपों के बीच में, उसमें बहुत सारी चीजें भर कर उस चीज को ढक दिया गया और उस समुद्र के द्वीपों के बीच में उसको भर दिया गया। इससे क्या हुआ, एक तरीके से हमने जो समुद्र की जो भूमि है उसका उपयोग कर लिया। किसके लिए? अपने निवास स्थान के लिए, अपनी उपयोग के लिए उसको चेंज कर दिया गया, है ना।
तो जिससे क्या हुआ, उससे हमने एक तरीके से उस भूमि का यूज़ कर लिया जो किसी और चीज़ के हिस्से में थी। इससे क्या हो गया, हम एक जगह किसी भी भूमि का क्षेत्र को बढ़ाएँगे, मान लीजिए चारागाह का भूमि हमने बढ़ा दी, तो कहीं ना कहीं दूसरी जगह की घटेगी, क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता कि विश्व का क्षेत्रफल बढ़ जाए। तो क्या होगा कि हम अगर किसी भी प्रतिशत को हम बढ़ाते हैं तो दूसरी जगह वो घट जाती है और ये असंतुलन पैदा करती है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। बाँध जिन्हें प्राकृतिक जल स्रोतों की घटनाओं से स्थलों की रक्षा हेतु बनाया जाता है, क्या कहलाता है? बाँध जिन्हें प्राकृतिक जल स्रोतों की घटनाओं से स्थलों की रक्षा हेतु बनाया जाता है, क्या कहलाता है? नीदरलैंड जो देश है वहाँ पर जो किनारे वाले जो क्षेत्र हैं वहाँ पर समुद्र के पानी से सेफ्टी के लिए जब ज्वार भाटा आता है तो पानी बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे चला जाता है, तो ऐसी स्थिति में उसे बचाव के लिए बड़े-बड़े बाँध बना दिए गए, उनके लिए ये चीज़ें यूज़ की जाती हैं। तो ये क्या कहलाती हैं? पोल्डर कहलाती हैं। ये क्या कहलाता है? पोल्डर। ऐसे बाँध क्या कहलाते हैं? जो प्राकृतिक जल स्रोतों की घटनाओं से सुरक्षा प्रदान करें वो पोल्डर कहलाते हैं। और ये कहाँ है? नीदरलैंड का उत्तर पश्चिमी जो भाग है वहाँ पर ये पोल्डर बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पश्चिमी राजस्थान के मरुस्थलीय भाग के विस्तार को रोकने के लिए किस अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई है? पश्चिमी राजस्थान के मरुस्थलीय भाग के विस्तार को रोकने के लिए किस अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई है? तो किस अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई है? जोधपुर में है ये, और केंद्रीय शुष्क क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र कहा जाता है इसको, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान केंद्र, और इसको शॉर्ट में क्या कहा जाता है? Kazri, C A Z R I, Kazri. देखिए जो ये काजरी है इसका काम क्या है? मरुस्थल में जो पेड़ पौधे हैं, चारागाह, पशु, जल, मृदा का जो संरक्षण है वो करना और मरुस्थल की पारिस्थितिकी को बनाए रखना, यानी संतुलन बनाए रखना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। इस चैप्टर में देखिए एक क्वेश्चन तो ये है जो अनुसंधान केंद्र है, इसके बारे में कई बार रिपीट हुआ है, और एक इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो था वो है भारत में जो कृषि भूमि का जो प्रतिशत है वो बहुत बार क्वेश्चन पेपर्स में आता है। तो इन दो क्वेश्चंस पे आप स्टार मार्क कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर समाप्त होता है, इसमें बहुत कम फैक्ट्स हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.